दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं AnmGnm भर्ती 2018। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो, पूरा वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा और वीडियो आपको दोस्तों अच्छा लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करिएगा। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं क्या जानकारी है और उस जानकारी का सोर्स क्या है, कहाँ से वो जानकारी ली गई है, वो भी इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखें विदाउट स्किप किए हुए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर राजस्थान नर्सिंग भर्ती आज का महत्वपूर्ण अपडेट 2 मार्च 2020 की ये जानकारी है। और देखिए सूचना विशेष दोस्तों, ये जानकारी है जो संघर्ष समिति जो बनाई गई है, राजस्थान नर्सेज संघर्ष समिति, उसके द्वारा प्रोवाइड कराई गई है और उन्हीं के जो मैसेज के आधार पर आपको ये जानकारी दी जा रही है इस वीडियो के अंतर्गत। देखिए 2 मार्च संघर्ष समिति के प्रयासों से आज राज, राजस्थान नर्सेज भर्ती पर लगे हुए केसों में पहली बार एजी महेंद्र सिंघवी जी पेश हुए। गौरतलब है कि संघर्ष समिति के प्रयासों से आज AnmGnm के अधिकांश केसों पर सुनवाई थी, जिसमें एजी साहब Mahendra Singhvi, double AG Vibhuti Bhushan Sharma, ADB Vivek Tyagi ji, ADB Harshal ji और जॉइंट डायरेक्टर संजय सक्सेना जी भी मौजूद रहे। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि जो केसेस की जो सुनवाई थी उसमें तमाम जो महाधिवक्ता हैं, एजी हैं, डबल एजी हैं, एडीजी हैं, वो तमाम लोग यहाँ पर उपस्थित रहे थे। हाई कोर्ट्स के ये मामला बताया जा रहा है। और देखिए इसमें एजी साहब महेंद्र सिंघवी जी ने जोरदार बहस की, लगभग एक घंटे ये बहस चली। बहुत ही शानदार ये इस पर उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया, अपने तर्क वितर्क किए। आज हुई लगभग केसों पर सुन निर्णय होने ही वाला था, लेकिन कुछ लोगों की अनुपस्थिति में अगली तिथि 5 मार्च रखी गई है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पहले पता था कि कुछ केसेस बच गए थे, उन्हीं केसेस की यहाँ पे चर्चा की जा रही है। उनका जो विस्तृत जो विवरण है, कौन-कौन से केसेस थे, वो जानकारी यहाँ पे उपलब्ध नहीं है मेरे पास। तो देखिए उन्हों जो अकॉर्डिंग टू संघर्ष समिति जो मैसेज है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए अब अगली सुनवाई के लिए ये 5 मार्च की डेट इन्होंने बताई है। अधिकांश केसों पर फाइनल सुनवाई होगी। इसके बाद संपूर्ण प्रतिनिधिमंडल अतिरिक्त निदेशक प्रशासन आदरणीय मुकुल शर्मा जी से मुलाकात की। ठीक है, मुकुल शर्मा जी से भी मुलाकात की गई थी। मुकुल शर्मा जी हमेशा सरकारी पैरवी के लिए बहुत शानदार, तर्कपूर्ण और तथ्यात्मक जवाब बनाते हैं। एक बार पूर्ण निवेदन किया गया कि 5 मार्च को भी मजबूत जवाब बनाया जाए जिससे अड़चनों से छुटकारा मिल सके। तो ये मुकुल शर्मा जी ने भी कहा है कि अच्छी पहल यहाँ पे की जाएगी। आज की इस बात का प्रमाण है कि सरकार पूर्णतः हमारे साथ है, हमारे और आपके प्रयासों से हम सफल जरूर होंगे। तो यहाँ पर लगातार कोशिश की जा रही है, संघर्ष समिति के द्वारा लगातार अधिकारियों से बातचीत की जा रही है, उनसे मुलाकात की जा रही है और कहीं ना कहीं उनका परिणाम है कि जो डबल ए जी साहब भी है, जो भी सरकारी अधिवक्ता हैं, वो लगातार इन केसों की पैरवी करते आ रहे हैं। ठीक है, और इसमें ये, ये जो अब संघर्ष समिति के जितेंद्र कटारा जी, कमलेश जी, काफ़ी सारे जो संघर्ष समिति के सदस्यगण हैं, संयोजक हैं, अध्यक्ष हैं, वो यहाँ पर इसमें शामिल रहे थे। तो ये जानकारी है दोस्तों, इस बात का पूरा का पूरा मैसेज का कहना ये है कि जो भी केसेज बच गए थे उनकी आज हियरिंग हुई थी, लेकिन उन पर फाइनल निर्णय नहीं हो सका है और पाँच मार्च का कहा गया है कि पाँच मार्च को इन पर दोबारा से हियरिंग्स होगी और उस दिन संभवतः ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। तो वेट करते हैं दोस्तों, पाँच मार्च का ज़्यादा समय बचा नहीं है, दो दिन बाद यानी कि चार, कल तीन और चार पाँच तारीख को ये फिर से इन केसेज पर सुनवाई होगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि जल्द से जल्द इस भर्ती पर से ये जो न्यायिक प्रक्रियाएं हैं, कानूनी अड़चने वो हटे और आप लोगों को बहुत जल्द पोस्टिंग की खुशियां मिल सकें। तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की जो महत्वपूर्ण अपडेट है राजस्थान नर्सिंग भर्ती दो हज़ार अठारह। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अगर जानकारी दोस्तों आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। और जी हाँ दोस्तों, आपका जो कमेंट है बहुत शालीनता के साथ आप बता सकते हैं, आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देने की मैं कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक और महत्वपूर्ण अपडेट के साथ। और जी हाँ दोस्तों, मेरा आपसे फिर निवेदन है कि दोस्तों कोर्ट कचहरी या फिर भर्ती से रिलेटेड कोई भी जो जानकारी है, कोई भी जो चीज़ है, कोई भी जो बातचीत है, उसको लेकर के आप लोग उदास ना हो और निराश ना हो और चिंता ना करें। बहुत सारे अभ्यर्थी आपके मन में ये सवाल बैठा देते हैं कि ये भर्ती रद्द हो जाएगी, तो मेरिट लिस्ट दोबारा से आएगी। दो चीज़ें मैं आपको क्लियर कर देना चाह रहा हूँ इस वीडियो के अंतर्गत। दोस्तों, ना तो भर्ती रद्द होने वाली है और ना ही दोबारा से कोई मेरिट लिस्ट बनने वाली है। जिन जिन अभ्यर्थियों का फाइनल लिस्ट में नाम है वो निष्फिक्र कर रहे हैं, उनकी जॉब लग चुकी है। अब दोस्तों ज्वाइनिंग देना, पोस्टिंग देना सरकार का काम है। एक्चुअल डेट तो शायद कोई नहीं बता पाएगा, वो तो सरकार ही जानती है कि उन्हें कब क्या करना है। ठीक है, आप लोगों को बस उदास नहीं रहना है और, और चिंता नहीं करनी इस चीज़ को लेकर के। और ना तो दोबारा लिस्ट आने वाली है और ना ही ये भर्ती रद्द होने वाली है, चाहे एनएम हो चाहे जीएनएम, निष्फिक्र कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों कोर्ट कचहरी के मामले हैं तो समय कुछ लग सकता है, इसलिए आप लोग चिंता ना करें। और दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही कहना चाहूँगा। और वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें अगर अभी अभी तक आपने नहीं किया, क्योंकि राजस्थान नर्सिंग भर्ती की प्रत्येक न्यूज़ इस चैनल पर आपको लगातार प्रोवाइड की जा रही है और आगे भी आपको जब तक आपकी नियुक्ति नहीं हो जाती तब तक आपको हर एक जानकारी इस चैनल पर राजस्थान नर्सिंग भर्ती एएनएम और जीएनएम से रिलेटेड आपको दी जाएगी। तो दोस्तों चैनल के साथ जुड़ जाइए और फिलहाल के दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद, जय हिंद, खुश रहिए, खुशहाल रहिए।